इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Clensta Pre और प्रोबायोटिक कैप्सूल में प्रोबायोटिक लैक्टोबैसिलस और बिफीडोबैक्टीरियम बैक्टीरिया के कई उपभेद हैं। मानव शरीर में बड़ी संख्या में मौजूद अच्छे बैक्टीरिया पाचन में सहायता करते हैं और प्रोबायोटिक्स के रूप में जाने जाते हैं। ये प्रोबायोटिक्स हमारे शरीर को रोगजनक रोगाणुओं के प्रवेश से बचाने में मदद करते हैं और भोजन और स्थान से जूझकर उनके गुणन को कम करते हैं। प्रोबायोटिक्स आपके प्रतिरक्षा प्रणाली के साथ बातचीत करके उसकी गतिविधि को भी बनाए रखते हैं। हालांकि, यदि खराब बैक्टीरिया सिस्टम में प्रवेश करते हैं तो वे अलग तरह से प्रतिक्रिया करते हैं और सूजन संबंधी प्रतिक्रियाओं को बढ़ावा देते हैं, जिससे विभिन्न बीमारियां हो सकती हैं। ये कैप्सूल अच्छे आंत बैक्टीरिया को बढ़ावा देने के साथ साथ प्रीबायोटिक फाइबर की एक स्वस्थ खुराक के साथ चीज़ों को संतुलित रखने और सही दिशा में आगे बढ़ने में मदद करते हैं। ये कैप्सूल पाचन में सुधार करते हैं और आपके समग्र स्वास्थ्य में सहायता करते हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, प्रीबायोटिक्स आंत के स्वास्थ्य में सहायता करते हैं, कब्ज को कम करते हैं, खनिज अवशोषण में सुधार करते हैं और प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने में भी मदद कर सकते हैं। दो, प्रोबायोटिक्स आपके पाचन तंत्र में अनुकूल बैक्टीरिया को संतुलित करने में मदद करते हैं, कुछ पाचन विकारों में सहायता करते हैं और आपके दिल को स्वस्थ रखते हैं। तीन, ये गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में अच्छे बैक्टीरिया को फिर से स्थापित करके प्रतिरक्षा में सुधार करने में मदद करता है। चार, ये कैप्सूल आपके प्राकृतिक वनस्पतियों और पाचन को संतुलित रखने में मदद करने के लिए जीवित प्रोबायोटिक्स और प्रीबायोटिक फाइबर का एक शक्तिशाली संयोजन प्रदान करते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।